हेलो गाइस, वेलकम बैक नहीं जोस नहीं हूं मंग के साथ, मैं आज फिर ले आया हूँ आपके लिए एक फ्रेस्ट कंटेंट गाइस, जब कोई नया बंदा या नहीं बंदी, गाड़ी सीखती है, यानि नौसिक ही आज जब गाड़ी सीखता है तो उसके बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं आज उनी प्रॉब्लम हो में से मैं एक प्रॉब्लम के बारे में डिसकस करने वाला हूं और इसका सॉलूछन आज का वीडियो बहुत ही सोट और बहुत ही क्रिस्प रहएगा कुकि उसके सॉलूचन के बारे में बात करेंगे, तो स्सार्ट करें एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम जो हर एक नए ड्राइवर को आती है वो ये है कि गाड़ी की विथ कितनी है हमारी गाड़ी की विथ कितनी है कि हमें कितने लेफ्ट साइड से गाड़ी को चलाना है ताकि आप किसी इंसान को लेफ्ट में जो चलते हैं उसको ना ठोक दे ना आपकी गाड़ी किसी पीलर या कोई और पत्था से जाके टकरा जाए तो अब इस प्रावलम का सॉलूशन क्या है दो सॉलूशन है गाड़ी को चलाते जाओ आप जितना चलाते जाओगे, आपको पता चल जाएगे, कि आपकी गाड़ी की width कितनी है, और आपको कितने left और कितने right side से गाड़ी को चलानी है, तो guys जो दूसरा technical तरीका है, जिससे आपको पता चल सके कि आपकी गाड़ी right direction में चल रही है कि नहीं, वो यह है, आपके पते हो कि गनेश जी का जो face है वो आपके एकदम वहाँ पे touch हो रहा है, इसका मतलब आपकी गाड़ी एकदम सही direction पे चल रही है, यह देखो आप, यह देखो, अगर आप इस तरह से चला रहे हो, कि आपका यह जो line है, पूरा का पूरा उससे match हो रहा है, vertically cross हो पा रहा है, एकदम सही direction में चलाने का, देख लो guys आप, यह tree जा रही है, मैं उस line को देख रहा हूं और गाड़ी चला रहा हूं, एकदम perfect line पे गाड़ी चल रही है, यह आप देख सकते हो, कि गनेश जी का जो face है, एकदम उसकी के line पे मैं एकदम vertically चला रहा हूं, तो गाड़ी एकदम perfect line पे चल रही है, hope you guys आपको यह video अच्छा लगा होगा, informative लगा होगा, तो आपको अगर अच्छा informative लगा है, तो like कर दीजे, share कर दीजे, और वो भी कर दीजे, चलिए, bye bye guys